नमस्कार, जय श्री राम। वीरेंद्र भट्ट सर का लैपटॉप में थोड़ा सा इशू चल रहा है तो अभी तक वो कनेक्ट नहीं हुए, लेकिन omkar chaudhary सर हमारे साथ जुड़ गए। देर से जुड़ने के लिए आज क्षमा प्रार्थी हूं। मैं वैसे शार्प 9:30 में आपके सामने प्रस्तुत हो जाता, लेकिन आज कुछ मुद्दा ऐसा है जिसपे मैंने सोचा कि सीनियर पॉलिटिकल जानकार जो है हमारे ओमकार सर को बुलाया जाए और वीरेंद्र सर को बुलाया जाए, लेकिन वीरेंद्र सर का लैपटॉप का जैसा मैंने बताया कुछ इशू चल रहा है। खैर, नो कॉन्फिडेंस मोशन तो लेके आ जाओ, लेकिन Narendra Modi और अमित शाह से लड़ने की जो हिम्मत है वो कहां से जुटाओ? तो क्या वो चीन के द्वारा प्रायोजित फंडिंग के थ्रू जुटा लोगे, या जो न्यूज क्लिकिंग से लेकर के जो देश भर में ऐसे गद्दार पत्रकार, देशद्रोही पत्रकार, जिनके बारे में सदन में कल झारखंड के गोड्डा के सांसद निशिकांत दुबे ने बताया, उस प्रकार की हरकतें करो? या आज जो कांग्रेस का एक डेलीगेशन नूह की तरफ जा रहा था, जबकि वहां पे स्थिति काफी गंभीर है, तो उनको प्रोवोक करने के लिए जा रहा था, तो कि इस प्रकार से होगा या मणिपुर को कुरेदने का? इन सब मुद्दों पे हम ओमकार सर से बात करेंगे। ओमकार सर, ये जो भारत जोड़ो तोड़ो यात्रा हुई है, तो क्या इसके बाद देश में लोगों की भावनाओं को एक्सप्लॉइट करके राजनीति खेली जाएगी 2024 की? क्योंकि केजरीवाल के हिसाब से तो सेमीफाइनल वो कल ही हार गया। जी
अभिषेक जी, बहुत बहुत धन्यवाद याद करने के लिए। सबसे पहले तो आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार।
प्रणाम।
दूसरे जो प्रश्न आपने किया है, तो ये तो इनका पुराना तौर तरीका है और पुराने तौर तरीकों को ये छोड़ने को तैयार नहीं है। हालांकि उन तौर तरीकों के चलते ही इनकी ये गति और दुर्गति हुई है, क्योंकि ये जो वोट बैंक पॉलिटिक्स करते आए हैं, ये भूल गए हैं कि ये अब बदला हुआ भारत है और बदला हुआ भारत भी ऐसा जिसमें करीब करीब 60 से 65% युवा हैं और वो युवा जो हैं पल पल न केवल देश के भीतर जो गतिविधियां चल रही हैं, घटनाएं हो रही हैं, राजनीतिक।
जी। ओमकार सर थोड़ा सा माइक क्लोज कर लीजिएगा, लोग कह रहे हैं कि आवाज दूर से आ रही है।
ओके, एक मिनट मैं अपनी सेटिंग चेक करता हूँ।
नहीं, माइक में आवाज मुझे तो आ रही है, लोगों को थोड़ा कम आ रहा होगा, ऐसी शिकायत हो रही है।
होना नहीं चाहिए क्योंकि काफ़ी नज़दीक है।
जी। जी।
अब इसको माइक को मैं एक मिनट,
सुगंधा जी कह रही है कि ठीक आ रही है, चलिए ठीक आ रही है अब।
नहीं ठीक आनी चाहिए, कुछ लोगों को हो सकता है उनकी डिवाइस में कोई प्रॉब्लम हो, ये भी दिक्कत हो सकती
जी। आवाज धीरे, उनको बोलो वॉल्यूम बढ़ाए। नहीं ठीक है, कोई बात नहीं, ओमकार सर की वॉल्यूम यही है, चलिए कोई बात
है। तो मेरा कहना ये था कि ये लोगों की सोच बदल चुकी है, लोगों के टारगेट बदल चुके हैं, अब देश जो है वो उसकी सोच बदल चुकी है। हम 2047 की तरफ देख रहे हैं जब एक विकसित भारत जो है वो पूरी दुनिया के सामने खड़ा हुआ होगा।
जी।
और जिस तरह के बदलाव पूरे देश में आ रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं, ज़मीन पर उतर रहे हैं, वो अगर इन पारंपरिक राजनीति करने वाले और पारंपरिक तरीके से सोचने वाले राजनीतिक दलों के नेताओं की समझ में नहीं आ रहा है तो इनका अप्रासंगिक होना बिल्कुल सुनिश्चित है। देश का मतदाता तो इनको 2014 में भी और 2019 में भी संकेत और संदेश दे चुका है। ये अगर दीवार पर लिखे हुए उन संदेशों को पढ़ नहीं पा रहे हैं तो ये किसी और की गलती नहीं है अभिषेक जी।
जी।
और जो आपने अविश्वास प्रस्ताव की बात रखी है, तो अविश्वास प्रस्ताव का जो मसला है और उस पर जो इनका रवैया है, कुल मिलाकर के जो ये फाइव डॉट वाले आ, सारे आ, दल हैं कांग्रेस समेत, वो तो आज जो घटनाक्रम <laughs> लोकसभा में हुआ है और कल जो अध्यादेश पर राज्यसभा में दृश्य हमें देखने को मिला था, उसके बाद तो सबको क्लियर हो जाना चाहिए कि 2024 का जो रास्ता है वो विपक्षी दलों के लिए कितना दुष्कर होने वाला है, कितना मुश्किल होने वाला है।
हम्म। हम्म। जी।
क्योंकि आज क्या कर रहे थे ये, इन्होंने कल से एक हवा बनाने की कोशिश की कि राहुल गांधी आ रहे हैं, राहुल गांधी बोलेंगे, और इन्होंने सुबह सुबह लोकसभा सचिवालय में एक पत्र भेजा कि गौरव गोगोई की जगह इनिशिएट करेंगे राहुल गांधी जी।
हम्म। हम्म। जी। जी।
लेकिन जब इनको पता चला कि प्रधानमंत्री Narendra Modi तो सदन में आ नहीं रहे हैं, तो राहुल गांधी तो एक्चुअल में अंतर्राष्ट्रीय नेता हैं।
जी।
राहुल वो जब Narendra Modi सदन में नहीं है तो उनका तो बोलना उनका तो बोलना ही व्यर्थ हो गया।
हम्म। वो आके क्या करेगा? जी।
तो इसलिए उन्होंने अंतिम समय पर बोलना टाल दिया।
हम्म।
अब ये चुटकियां ली निशिकांत दुबे ने भी और प्रहलाद जोशी ने भी, और इस पर कांग्रेसियों ने अपनी भड़ास भी निकाली, उसमें सवाल भी खड़े किए कि भाई इस तरह की बातें क्यों की जा रही हैं, स्पीकर के दफ्तर के भीतर जो बातें हुई हैं या उनको जो पत्र भेजा गया है उस पर आप इस तरीके से खुलासे कैसे कर सकते हैं।
जी। जी।
मतलब क्या, कौन से खुलासे की बात कर रहे हैं, कौन से गोपनीय दस्तावेज आपने लोकसभा सचिवालय को भेजे थे कि उनका खुलासा जो है वो प्रहलाद जोशी ने या निशिकांत दुबे ने कर दिया है। कल से सारे मीडिया चैनल यही तो चिल्ला रहे थे कि राहुल गांधी आ रहे हैं, वो बोलेंगे, क्योंकि इनको उम्मीद थी,
तो धरती हिल जाएगी, भूकंप आ जाएगा।
तो इनको उम्मीद तो ये थी ना कि भाई मोदी सरकार के खिलाफ हम अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आ रहे हैं तो मोदी जी तो तीन दिन के लिए अब बंधक बन ही जाएंगे, आकर के बैठ ही जाएंगे, हमारी बकवास हमारे भाषण सुनेंगे ही। तो Narendra Modi भी, भारत जिस तरीके से बदल रहा है तो Narendra Modi में भी अब कम से कम इतनी समझ तो है पॉलिटिकली कि ये लोग चाहते क्या हैं, तो वो नहीं आए।
हम्म, हम्म।
अब वो तीन दिन का पूरा नोटिंग ले लेंगे कि किसने क्या कहा है, और तीसरे दिन जब बहस कंक्लूड होगी तो आकर के उसका जवाब दे देंगे। तो ये जो मतलब सोच रहे थे कि हम Narendra Modi आके बैठेंगे और फिर वैसे ही रायता फैलाएंगे जैसा अतीत में फैला चुके। आपको भी और दर्शकों को भी ये घटना याद होगी।
हम्म। जी।
लोकसभा में भाषण हुआ था पहले प्रधानमंत्री का और उसके बाद राज्यसभा में हुआ था।
जी।
लोकसभा में डिस्टरबेंस नहीं थी, उनका भाषण पूरे देश ने ठीक तरीके से सुना और इन्होंने भी कानों में तेल डाल करके सुना और इनको जो धोया उन्होंने लोकसभा में, इनको समझ में आ गया कि राज्यसभा में तो इससे भी ज़्यादा वो धोएंगे, सुख निचोड़ेंगे, सुखाएंगे। तो राज्यसभा में पूरे भाषण के दौरान नारेबाजी हुई थी।
हम्म।
यानी आप देश के प्रधानमंत्री के खिलाफ इस तरह का अपमानजनक एटीट्यूड रखें, व्यवहार करें, सदन में उनके खिलाफ लगातार नारेबाजी करते रहें, ये दृश्य Narendra Modi दोबारा तो आपको उत्पन्न करने नहीं देंगे, ये तो तय ही समझ लीजिए।
जी।
तो Narendra Modi जब जवाब देना चाहेंगे तब देंगे, किसी विषय पर जब बोलना चाहेंगे तब बोलेंगे।
जी। हम्म।
आपके मजबूर करने से, जैसे पाकिस्तान को ये गलतफहमी थी बहुत सालों तक कि हम ट्रिगर के और रिवॉल्वर या राइफल के पॉइंट पे भारत की कनपटी पे उसको लगा करके बातचीत के लिए बाध्य कर देंगे, वैसी गलतफहमी इनको भी है कि ये Narendra Modi को ब्लैकमेल करेंगे, उनको प्रेशराइज करेंगे और वो जवाब देने के लिए बाध्य हो जाएँगे।
जी।
तो उनके लिए तो ये ज़रूरी नहीं है।
जी।
जो ये मणिपुर का राग अलाप रहे हैं डे वन से, 20 जुलाई से ही,
हम्म, हम्म।
तो मणिपुर किसका इशू है, किसके मंत्रालय के अधीन वो मामला आता है? होम मिनिस्टर के अधीन आता है। तो होम मिनिस्टर जवाब देंगे।
जी।
जो भी आपकी, आपके सवाल हैं, जो भी आपकी चिंताएं हैं, जो भी स्टेप वहाँ पर लिए गए हैं केंद्र सरकार के द्वारा या राज्य सरकार के द्वारा, गृह मंत्री आपको जवाब देंगे। आपको प्रधानमंत्री से ही जवाब क्यों चाहिए?
जी।
इसमें जो आप राजनीति करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि प्रधानमंत्री को इतनी समझ नहीं है या देश को इतनी समझ नहीं है कि आप ये खेल क्यों खेल रहे हैं?
जी।
इसलिए अगर प्रधानमंत्री को बोलना भी होगा, मुझे वैसे कम लगता है कि प्रधानमंत्री मणिपुर पर अविश्वास प्रस्ताव पर हुई बहस का जवाब देते हुए भी बोलेंगे, क्योंकि उससे पहले तो अमित शाह इनको मणिपुर पर जवाब दे चुके होंगे।
रगड़ चुके होंगे।
तो उसके बाद जरूरी नहीं है कि प्रधानमंत्री मणिपुर पर कोई एक भी शब्द बोलें।
जी।
तो इनका जो कुल मिलाकर के ये डिजाइन किया हुआ पूरा ढकोसला है कि हम अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आएंगे, वो भी मुझे लगता है कि टाइम टाइम फिस होने वाला है।
हम्म। जी, बहुत अच्छा आपने सम अप किया। अ, लेकिन मेरा एक अ, जो मूल अ, प्रश्न था कि ठीक है, ये मैं नो कॉन्फिडेंस के बारे में बात नहीं कर रहा था सर। 10 मिनट के अंदर लगभग 800 लोग जुड़ गए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। ओमकार सर का वॉइस लो आ रहा है, मैं समझ सकता हूं, आप अपनी वॉल्यूम राइज कर लीजिए, क्योंकि ओमकार सर का वॉल्यूम यही रहता है, वो आराम से ही बात करते हैं। मेरी वॉइस थोड़ी सी पिच ज्यादा है, तो वो ठीक है, वो सम आपको भी थोड़ा सा एडजस्टमेंट आज करना होगा। मैंने सीनियर पत्रकार को इसीलिए बुलाया ताकि आप मैच्योर ढंग से इस चीज को समझ सके कि मीडिया दिखा क्या रहा है या मीडिया देख कैसे रहा है। सर, एक महत्वपूर्ण बात है कि जो भारत जोड़ो तोड़ो यात्रा जिसको आप कहते हैं, उसके बाद ऐसा लग रहा है कि एक पैम्पलेट डिजाइन हुआ है विपक्ष के द्वारा कि हम अलग-अलग जगहों पे जो उपद्रवी उपद्रव करेंगे वहां पर जाएंगे, फोटो अपॉर्चुनिटी करेंगे, अपना जो चाइना के द्वारा फंडिंग, चाइना के द्वारा जो फंडिंग हुई है उस फंडिंग को हम पूरी तरह से निचोड़ेंगे इस मीडिया संस्थानों के द्वारा, जो कि न्यूज क्लिकिंग इनके बारे में बोला गया। और सिर्फ न्यूज क्लिकिंग इन क्यों, मुझे तो लगता है कि अब देश के ये जितने जो पत्रकार यूट्यूबर बने उन सबकी फंडिंग की जांच हो जाए और पता चल जाए कि कौन-कौन जो है वो समस्या है, किसके साथ जो है समस्या है, ये देख लेना चाहिए। आ, ये मुकेश जी कह रहे आवाज मेरी भी कम आ रही है मुकेश जी?
क्या आवाज मेरी भी कम आ रही है, सिर्फ ओमकार सर की कम आ रही है? अगर ओमकार सर की कम आ रही है तो ओमकार सर की आ, माइक की फिलहाल यही आवाज है, आपको आज एडजस्ट करना होगा सर। तो ये जो एक टॉक्सिक वातावरण अभी नूह में जाकर के, मणिपुर से गया अब नूह में जा रहे हैं, ये जो टॉक्सिक वातावरण बना रहे हैं उसका क्या कारण है?
देखिए, मैंने यही परंपरागत राजनीति करने की बात कही थी कि ये लोग अभी भी अब से दो तीन दशक पहले के माइंडसेट से राजनीति कर रहे हैं।
जी।
यही इसीलिए कहा था कि ये लोग जिस तरह की राजनीति कर रहे हैं कि साहब उनके कहीं कोई दंगा हुआ है, फसाद हुआ है, आगजनी हुई है, सामाजिक वैमनस्य है, टकराव की स्थिति है, वहाँ जाकर के राजनीतिक स्कोर करने की कोशिश करना। आज का भारत इन सब चीज़ों में नहीं उलझ करके रह गया है। बहुत सोफिस्टिकेटेड तरीके से और चीज़ों को समझते हुए ही अब भारत का मतदाता परसेप्शन बना रहा है और फैसले कर रहा है।
जी।
अगर इनकी समझ में ये चीज़ें नहीं आ रही हैं तो ये करते रहें। और जो विदेशी ताकतों की तरफ आप इशारा कर रहे हैं कि चीन अलग अलग कुछ ऐसे मंचों को, चैनलों को फंडिंग कर रहा है, तो चीन तो जो 2008 में राहुल गांधी ने जाकर के साइन किया था और उसके बाद से जो राजीव गांधी फाउंडेशन को और कुछ दूसरी संस्थाओं को पैसा मिला है, और वो तो ऑन रिकॉर्ड है जो दिखाई दे रहा है कि मिला है, इसके अलावा भी जो मिला होगा तो उसका तो कोई हिसाब किताब है नहीं।
हम्म। जी।
इसी तरीके से जॉर्ज सोरोस जो ऑलरेडी कह चुका है, घोषणा कर चुका है कि साहब मैं दस हजार करोड़ रुपया, आठ हजार करोड़ रुपया Narendra Modi को हटाने के लिए खर्च कर सकता हूँ, तो उसका हिस्सा भी, उसका पुजापा भी कहाँ कहाँ चढ़ा होगा, इसका अभी तक हम लोगों को कोई जानकारी तो है नहीं, और अधिकृत तौर पर कभी ये जानकारी सामने आ पाएगी ये भी पता नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो कैसी कैसी ताकतें, कौन कौन सी ताकतें, कौन से संगठन, कौन से पत्रकार, कौन से मीडिया हाउस, कौन सी पॉलिटिकल पार्टियां, कौन से नेता उसके लाभार्थी हैं और वो किस किस रूप में और किन किन अंदाजों में भारत को, समाज को और भारत सरकार के प्रयासों को पलीता लगाने में लगे हुए होंगे और अलग-अलग तरीके से अपनी चीज़ों को डिजाइन कर रहे होंगे, इसका भी अंदाज़ा कम से कम अभी तो नहीं है।
हम्म।
संकेत हैं, ये संकेत ही था जो कुछ नूह में, मेवात में हुआ है। इसके अलावा भी एक दो जगहों पर इस तरह की हरकतें हुई हैं, वारदातें हुई हैं।
जिस तरीके से राहुल गांधी की यात्राओं को प्रायोजित प्रायोजित किया गया और जिस तरीके से ये सारी चीज़ें खुल करके सामने आई कि पाकिस्तान की आईएसआई से रिलेटेड कुछ लोग और संगठन वहाँ पर इनकी सुविधाओं के लिए, इनकी व्यवस्थाओं के लिए जुटे हुए थे, उनके साथ इनकी मीटिंग हुई है। एक लेडी का नाम भी सामने आया था जो जॉर्ज सोरोस से भी वाबस्ता हैं, संबंधित हैं, उनकी करीबी हैं, जो आईएसआई के साथ भी।
जी। हम्म।
इसके अलावा जो अगर हम देखें तो यूएस में, यूके में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, कई देशों में जो ये खालिस्तानी और इनकी, इनसे जुड़े हुए लोग वो जिस तरीके की हरकतें कर रहे हैं, तो ये सारा कुछ एक्चुअल में क्या है, ये हम आप और दर्शक अब तक समझ चुके हैं कि चाहे वो तेरह महीने का तथाकथित किसान आंदोलन हो, सीएए के खिलाफ अलग अलग शहरों में जो दंगे फसाद कराने की कोशिश हुई और शाहीन बाग में सौ से ज़्यादा दिनों तक का जो सड़क घेर करके धरना हुआ, या दिल्ली दंगा हुआ, डोनाल्ड ट्रंप और उनकी फैमिली जब गांधीनगर और आगरा होते हुए दिल्ली पहुंचे तो यहाँ पर दंगा कराया गया।
हम्म। जी। जी।
इन सब के पीछे जो दिमाग हैं और जिस तरीके से पलीता लगाने की कोशिशें हुई हैं, सीएए जब पारित हुआ था पार्लियामेंट से, उसके अगले दिन ही रामलीला मैदान में कांग्रेस की एक रैली हुई थी, जिसको सोनिया गांधी ने, प्रियंका वाड्रा ने, राहुल गांधी ने और कुछ दूसरे नेताओं ने संबोधित किया था।
हम्म। हम्म। जी। जी।
और उसमें सोनिया गांधी का भाषण जरा निकलवा करके देखिए, उन्होंने क्या कहा था। उन्होंने कहा था कि ये आर पार की लड़ाई लड़ने का समय आ गया है और कभी-कभी हमें सड़कों पर उतरना चाहिए। इस लैंग्वेज में सोनिया गांधी का वो भाषण था। और उसके अगले दिन जामिया मिलिया इस्लामिया कैंपस के पास बस को जलाया गया था, दूसरी जगहों पर हिंसा हुई थी, आगजनी की गई थी। उसके कुछ ही समय बाद ये सब शुरू हो गया था इनका।
जी।
तो ये सारे लोग जो हैं, जो इनके फ्रस्ट्रेशंस हैं, क्या हाल हो गया है आज इन वंशवादी परिवारों का। अगर दो तीन परिवारों को छोड़ दीजिए, ममता बनर्जी वगैरह को और एक दो लोगों को और, वरना तो अधिकांश वंशवादी परिवारों का क्या हाल हो गया।
हम्म।
तो इनके फ्रस्ट्रेशन हैं जो किसी ना किसी रूप में निकल रहे हैं।
हम्म।
और चूंकि मोदी एक ऐसे प्रधानमंत्री साबित हो रहे हैं जो न केवल हमारे जो सांस्कृतिक राष्ट्रीय धरोहर हैं उनकी पुनर्स्थापना कर रहे हैं, उनको फिर से गौरवान्वित कर रहे हैं और जो हिंदू समाज है उससे उनको जोड़ रहे हैं, बल्कि देश के विकास के लिए भी सतत प्रयत्नशील हैं। तो वो कई फ्रंट पर एक साथ काम कर रहे हैं और जो आज भारतीय पासपोर्ट की का सम्मान है दुनिया भर के देशों में, जिस तरीके से उनको सम्मान दिया जा रहा है अमेरिका में, फ्रांस में, यूएई में, पापुआ न्यू गिनी में, जापान में, ऑस्ट्रेलिया में, ये सब तो हमारे सामने है।
जी।
तो ऐसे में जबकि कोई किसी तरह की एंटी इनकम्बेंसी है नहीं, ये महंगाई महंगाई चिल्लाते हैं, बेरोजगारी बेरोजगारी चिल्लाते हैं, पर वास्तविकता क्या है? इतने बड़े पैमाने पर विकास के काम हो रहे हैं और लोगों को रोजगार मिल रहे हैं। और जो ये गरीबी की बात करते हैं कि गरीब बड़े परेशान हैं, गरीब इन गरीबों को पिछले तीन साल से मोदी सरकार ये जो 80 करोड़ 80 करोड़ की आबादी को मुफ्त में भोजन उपलब्ध करा रही है।
मुफ्त अनाज दे रही
तो इनके सारे जितने भी ये आ, कहना चाहिए कि जो फितने हैं, जो इनके आ, इनके जो आ, इनके जो टारगेट हैं, जिस तरीके से ये अलग अलग सेक्टर के लोगों को भड़काने की कोशिश करते रहे हैं और वो नहीं भड़क रहे हैं, तो इनके फ्रस्ट्रेशन बढ़ते जा रहे हैं। यही वजह है कभी मणिपुर की दौड़ विपक्षी दलों के सांसद लगा रहे हैं, कभी मेवात की तरफ भागे जाते हैं। इस तरह की चीज़ें उठाने से, इस तरह की हरकतें करने से आप एक्सपोज ही हो रहे हैं, क्योंकि मणिपुर में जो कुछ हो रहा है वो अजूबा नहीं है।
जी।
मणिपुर की समस्या 2014 के बाद पैदा नहीं हुई है, दशकों से है।
जी। जी।
तो ये आग किसकी लगाई हुई है, क्यों लगाई गई है? सत्तर दिन बाद उन महिलाओं का वीडियो ठीक संसद सत्र से पहले ही बाहर क्यों आया? ये बहुत सारे सवाल हैं जिनसे पता लगता है कि एक्चुअल में ये कहाँ से प्रायोजित हैं, किनके इशारों पर ये हरकतें कर रहे हैं, और इनको इस बात का अंदाज़ा भी नहीं है कि ये लोग अब एक्सपोज हो चुके हैं।
जी। जी। ओमकार सर, आपने इस पूरे गंभीर मुद्दे पे बड़ी गंभीर चर्चा की, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों से निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और द abhishektiwarishow को सपोर्ट करें, ओमकार सर को भी सपोर्ट करें। सर, शो में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी और सभी दर्शकों को।
आगे हम चर्चा जारी रखेंगे इस मुद्दे पे। जी।